हिमालय के गहरे हरे भरे जंगलों में प्रकृति एक रहस्य छुपाती है, एक खजाना जो प्राचीन काल से पूजनीय रहा है, रुद्राक्ष। यह सिर्फ कोई बीज या आभूषण का टुकड़ा नहीं है, बल्कि एक दिव्य उपहार है, जिसे ब्रह्मांडीय नर्तक और बुराई के विनाशक भगवान शिव का आंसू माना जाता है। रुद्राक्ष की कहानी को उजागर करना हमें पौराणिक कथाओं में डूबे समय में वापस ले जाता है। किंवदंती है कि भगवान शिव ने सभी जीवित प्राणियों के कल्याण के लिए गहन ध्यान में डूबकर आंसू बहाए थे। पृथ्वी को छूने पर आंसू रुद्राक्ष के पेड़ में उग आया, जो करुणा का प्रतीक, सर्वव्यापी ब्रह्मांडीय ऊर्जा का प्रमाण है। रुद्राक्ष शब्द स्वयं संस्कृत शब्द रुद्र, भगवान शिव का दूसरा नाम, और अक्ष, जिसका अर्थ है आंसू से लिया गया है। रुद्राक्ष के पेड़ का प्रत्येक बीज अपने भीतर इस दिव्य ऊर्जा की एक चिंगारी, परमात्मा के साथ एक ठोस संबंध रखता है।